तो अगर आपके पास कोई भी Xiaomi, Redmi या फिर Poco की स्मार्टफोन है तो update आने के बाद आप लोगों ने देखा होगा कि काफ़ी ज़्यादा हमें प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि ये जो एक्चुअल प्रॉब्लम है ये आपको क्यों देखने को मिलता है एंड इसे आप किस तरह से रोक सकते हो। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साथ आप मुझे मेरे बाकी सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर भी मैं काफ़ी सारे अपडेट्स शेयर करता रहता हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। इंडिया के अंदर बीटा अपडेट्स काफ़ी टाइम पहले बंद हो चुका है। बीटा अपडेट्स अगर आप लोगों को नहीं मालूम है तो Xiaomi वीकली अपडेट्स रिलीज करता था हर शुक्रवार को, एंड इसमें जो फीचर्स या फिर bugs हमें देखने को मिलता था वो कुछ दिन के बाद हमें स्टेबल के अंदर देखने को मिलता था एंड उस टाइम पे हमें bugs एकदम ना के बराबर देखने को मिलता था। फिर Xiaomi ने इंडिया के अंदर MIUI का जो बीटा अपडेट्स है इसे टोटली बंद कर दिया, क्योंकि यूज़र्स रिपोर्ट नहीं करते थे bugs का, जो कि स्टेबल अपडेट्स आने के बाद भी यूज़र्स को प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था। तो यही रीज़न दिया था Xiaomi ने, जिसके कारण अपडेट्स जो है बीटा अपडेट्स या फिर वीकली अपडेट्स इसे बंद कर दिया। तो क्या सच में bugs कम हुए हैं? तो जी नहीं, bugs तो उल्टा और ज़्यादा बढ़े हैं अभी के समय में, लेकिन इसके पीछे भी रीज़न है। तो अगर आप MIUI के अपडेट सेक्शन के अंदर जाने के बाद MIUI 13 या फिर 14 जो भी वर्जन आपका रन हो रहा है, कुछ बार टैप करने के बाद आपका जो एडिशनल फीचर्स है ये ऑन हो जाता है। एंड इसके बाद आप थ्री डॉट्स पे टैप करने के बाद सेटिंग्स में जाने के बाद ये जो रिसीव अपडेट्स ईयरली ये जो ऑप्शन है इसे आप एनेबल कर देते हो। इसके वजह से ही आपको जो bugs या फिर जो प्रॉब्लम्स है वो आपको देखने को मिलता है। अभी मैं इस चीज़ को एक्सप्लेन करता हूँ। तो सपोज आपके पास मेरे पास सेम स्मार्टफोन है, आप भी आज की डेट में कोई भी बीटा का फॉर्म फिलअप वगैरह नहीं किए हो, लेकिन आपने देखा होगा कि मुझे update जल्दी मिल जाता है, आपको update बाद में मिलता है। सेम फ़ोन होने के बाद भी मैंने update को पहले इंस्टॉल किया, मैंने देखा कि कुछ bugs मैंने नोटिस किया। कुछ दिन के बाद जब पब्लिकली सारे यूज़र्स को मिलने लगा तब आपको मिला। आपने देखा होगा कि आपको कोई भी bugs देखने को नहीं मिला। तो ये रीज़न किस तरह से हो सकता है, क्योंकि अभी के टाइम पे इंडिया के अंदर सबसे पहले जो अपडेट्स रिलीज करता है Xiaomi, हालांकि स्टेबल के अंदर भी वो सबसे पहले तो बीटा स्टेबल अपडेट्स होता है, उसके अंदर कुछ bugs हमें देखने को मिलता है। कई बार ये update सस्पेंड भी हो जाता है। तो सपोज आपने अगर कोई बीटा स्टेबल अपडेट्स को इंस्टॉल किया, आपने कुछ bugs देखा, जो नेक्स्ट update आया वो भी सेम वर्जन का था, जिसके कारण आपको इसके आगे सेम वर्जन का update तो दो बार नहीं मिलता है। तो बीटा स्टेबल अपडेट्स के अंदर bugs होते हैं एंड अगर आपने इसे मान लीजिए सबसे पहले इंस्टॉल कर लिया तो दैट्स वाई आपको ये bugs प्रॉब्लम्स update करने के बाद यहाँ पे देखने को मिलता है। ये हो गया पहला रीज़न। दूसरा रीज़न हो गया अभी के समय में हर कोई को लिंक चाहिए, हर कोई को जल्दी update करना है अपने स्मार्टफोन को। तो सेम डिवाइस है, मैंने update किया, फिर आप लिंक के थ्रू डाउनलोड कर लिए फाइल को। आप हर बार चेक करते रहते हो कि कब update ये सक्सेसफुल आपके फ़ोन में आ जाए। हालांकि सबसे पहले तो आपको ये ऑप्शन नहीं देता है update करने का, लेकिन कुछ दिन के बाद या फिर कुछ टाइम के बाद आपको update करने का वही सेम फाइल के अंदर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो फिर आप update कर लेते हो। तो वो जो फाइल आपने डाउनलोड किया है वो भी एक तरफ से बीटा स्टेबल का ही update फाइल है, तो जिसके कारण ही आपको ज़्यादा bugs, ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिलता है सेम स्मार्टफोन होने के बावजूद। तो इसे आप किस तरह से रोक सकते हो? सबसे पहले तो आज के टाइम पे आपको बिल्कुल ऐसा नहीं सोचना है कि अपडेट्स आते ही आपको अपडेट्स करना है। मे बी उस update के अंदर bugs भी हो सकते हैं, कई टाइम कई बार वो जो update आपको मिला है या फिर आपने जो update जल्दी जल्दी किया है वो बाद में सस्पेंड भी हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये सारा ऑप्शन जो आपने एनेबल किया है, installed automatically and receive updates yearly, ये दो ऑप्शन आपको यहाँ पे सबसे पहले ऑफ करना है। एंड आपको जब भी आपके स्मार्टफोन के लिए update आएगा, सबसे पहले तो आपको update नहीं करना है, कुछ देर वेट करो, उसके बाद update करो। तो ये तो हो गया सबसे पहला सॉल्यूशन। दूसरे सॉल्यूशन की बात करो, कई सारे यूजर्स ये काम नहीं करते हैं, जिसके कारण भी update के बाद bugs प्रॉब्लम्स छोटे मोटे हमें देखने को मिलता है, वो है फॉर्मेट का। जी हाँ, अब ऐसा बात नहीं है कि हर बार जब भी update आएगा आपको फॉर्मेट करना है। जब भी कोई बड़ा update आता है, लाइक MIUI 14 के साथ एंड्रॉयड 13 का भी update काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स के लिए आया है, तो अगर जैसे ही MIUI 14 Android 13 based update आपको मिलता है, उस टाइम पे आप अपने स्मार्टफोन को एक बार ज़रूर फॉर्मेट कर लेना इंस्टॉल करने के बाद update को। इसका भी बहुत सारा फ़ायदा है। सबसे पहला तो डिस्क पार्टीशन कैसे मेमोरी आपका क्लियर होता है, एप्लीकेशंस बार बार स्टॉप्ड हो जाता है, प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलता है, ये भी आपका फिक्स हो जाएगा। एंड साथ ही साथ परफॉर्मेंस के अंदर आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, बैटरी बैकअप के अंदर आपको थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। एंड और भी जो छोटे मोटे bugs प्रॉब्लम्स इश्यूज है ये भी आपका यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो I hope आप लोगों को ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आया होगा। तो इसी बात पर वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। इस बार में आप लोगों का ओपिनियन क्या है, आपका थॉट्स क्या है, कमेंट करके मुझे बताना मत भूलिएगा। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप लोगों का शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.